Bihar Deled के 1 अप्रैल 2024 के दोनों शिफ्टों के एग्ज़ाम कंडक्ट कराए जा चुके हैं। तो उसके लिए हम लोग देखेंगे सारे के सारे क्वेश्चन जो दोनों शिफ्टों में आज पूछे गए हैं, जिनका आने वाले शिफ्टों में एग्ज़ाम है, वो लोग इस वीडियो को ज़रूर पूरा देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो गाइज़ आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, यथाशक्ति में कौन सा समास है? तो देखिए जिसमें उपसर्ग यूज होता है, देखिए यहाँ पर यथा उपसर्ग यूज हो रहा है तो यहाँ पर अव्ययीभाव समास हो जाएगा। और इसका समास विग्रह अगर करते हैं तो क्या हो जाएगा, शक्ति के अनुसार, शक्ति के अनुसार। अगला है विरक्ति का विलोम शब्द क्या होगा? विरक्ति का विलोम शब्द हो जाएगा अनुरक्ति। अगला है एल्केन का सूत्र बताओ। एल्केन का सूत्र होता है C N H two N plus two. Next है पूर्वी और पश्चिमी घाट कहाँ पर मिलते हैं? पूर्वी और पश्चिमी घाट मिलते हैं नीलगिरी में। अगला देख लेते हैं, पराबैंगनी किरणों से कौन हमारी रक्षा करता है? <clears throat> तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा ओजोन परत। ओजोन, देखिए ओजोन जो गैस होती है उसका फार्मूला क्या होता है, ओ थ्री। अगला अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कहाँ से शुरू हुई? तो ये शुरू हुई थी मेरठ से। अगला, शरीर के तापमान को नियंत्रित करने वाली ग्रंथि का नाम बताओ। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हाइपोथैलेमस ग्रंथि। अगला है पावापुरी कहाँ पर है? पावापुरी की बात करें तो यह है नालंदा में। <clears throat> अगला है चेरो जनजाति कहाँ पर निवास करती है? चेरो जनजाति की अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश के दक्षिणी पूर्वी कोने में चेरो जनजाति निवास करती है। पानीपत के युद्ध से प्रश्न था <clears throat> तो तीनों पानीपत के युद्ध जान लेते हैं। जैसे कि पानीपत का प्रथम युद्ध ये हुआ था 21 अप्रैल 1526 को बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में, जिसमें बाबर जो था वो जीता था। और पानीपत का द्वितीय युद्ध हुआ था अकबर और हेमू की सेना के बीच में 5 नवंबर 1556 में, जिसमें अकबर की विजय हुई थी, अकबर जीता था। और पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था 14 जनवरी 1761 में अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच में, जिसमें अब्दाली जीता था। अगला, संथाली भाषा को <clears throat> कौन सा संविधान के संशोधन के अंतर्गत जोड़ा गया? तो बयानबा संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के अंतर्गत। अगला, क्षोभ मंडल से समताप मंडल तक जाने में तापमान पर क्या प्रभाव पड़ता है? तापमान में बढ़ोतरी होती है।
अगला शताब्दी में कौन सा समास है? तो देखिए शताब्दी में अगर समास की बात करें तो इसमें है द्विगु समास। नेक्स्ट है धर्मात्मा का संधि विच्छेद जो है वो क्या होगा? तो वो हो जाएगा धर्म प्लस आत्मा। नेक्स्ट है जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो जैव विविधता दिवस की बात करें तो ये मनाया जाता है 22 मई को मनाया जाता है। अगला है विरंजक चूर्ण का सूत्र बताओ, तो ये हो जाएगा C A O C L two. अगला है दास कैपिटल किसकी रचना है? तो दास कैपिटल रचना है कार्ल मार्क्स की। अगला है यूरेनियम का प्रयोग किस में किया जाता है? तो एटम बम जो होता है, परमाणु बम होता है, उसमें यूरेनियम का प्रयोग किया जाता है। अगला है किसान सभा की स्थापना बिहार में किसने की थी? तो किसान सभा की स्थापना बिहार में की थी स्वामी सहजानंद ने की थी। अगला है कुतुबुद्दीन ऐबक का मकबरा कहाँ पर है? तो कुतुबुद्दीन ऐबक का मकबरा हो जाएगा लाहौर, पाकिस्तान। अगला अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 8 मार्च को मनाया जाता है। अगला है मनोरथ का संधि विच्छेद बताओ। तो मनोरथ का संधि विच्छेद हो जाएगा मना धन रथ। अगला है लोहे में जंग लगने से उसके भार पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो उसका जो भार होता है वो बढ़ जाता है। और जो लोहे पर जंग लगना ये कैसी अभिक्रिया है? तो ये एक रासायनिक अभिक्रिया हो जाएगी। अगला है ग्लोबल वार्मिंग का मुख्य कारण जो है वो कौन सी गैस है? कार्बन डाइऑक्साइड मतलब सी ओ टू। नेक्स्ट है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? तो ये किया गया था बाबू कुंवर सिंह के द्वारा किया गया था। अगला है विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? विश्व जनसंख्या दिवस की अगर बात करें तो ये मनाया जाता है 11 जुलाई को मनाया जाता है। अगला है ध्वनि तरंगें कैसे चलती हैं? तो देखिए ध्वनि तरंगें जो हैं पदार्थ ठोस, तरल, गैस में अणुओं के कंपन द्वारा इन माध्यमों से गमन करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है विद्युत बल्ब का फिलामेंट जो होता है वह किस धातु का बना होता है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा टंगस्टन धातु का बना होता है, टंगस्टन धातु। अगला है भारत में सबसे ऊंचा जो किला है वो कौन सा है? प्रबलगढ़ का किला जो है वो सबसे ऊंचा किला है, प्रबलगढ़ का किला।
अगला कुद्रेमुख राष्ट्रीय उद्यान कौन से राज्य में स्थित है? तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा कर्नाटक राज्य में स्थित है। अगला भारत के पहले राष्ट्रपति भारत के कौन सी जगह से संबंधित है? तो बिहार के सारण, अब सिवान जिले के जीरादेई गांव में। अगला साइमन कमीशन भारत कब आया था? तो ये आया था तीन फेब तीन फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस को आया था। अगला सलाल विद्युत परियोजना किस राज्य की है? तो सलाल विद्युत परियोजना की बात करें तो यह है जम्मू कश्मीर राज्य की। नेक्स्ट है चिनाब नदी पर स्थापित एक जल विद्युत परियोजना है। ओके, सलाल विद्युत जो परियोजना है वो चिनाब नदी पर स्थापित एक जल विद्युत परियोजना है। अगला है काला कानून कौन से एक्ट को कहा जाता है? तो रॉलेट एक्ट 1919 जो है इसको क्या कहते हैं? काला कानून। अगला है मनसबदारी प्रथा किसके द्वारा शुरू की गई थी? तो मनसबदारी प्रथा शुरू की गई थी अकबर के द्वारा शुरू की गई थी। नेक्स्ट है आश्रम का पर्यायवाची शब्द बताओ। आश्रम के पर्यायवाची शब्द होते हैं कुटी, मठ, तपोवन, बिहार और अखाड़ा। नेक्स्ट है शुंग वंश की स्थापना किसने की? तो शुंग वंश की स्थापना की थी पुष्यमित्र शुंग ने की थी। अगला है कपास की खेती के लिए उपयोगी मिट्टी जो है वो कौन सी है? तो वो हो जाएगी काली मिट्टी। काली मिट्टी। ऊष्मागतिकी के पहले नियम से क्वेश्चन था। तो ऊष्मागति का जो पहला नियम है वो ऊर्जा के नियम पर आधारित है। और जो पहला नियम है वो क्या है? जब स्थिर आयतन पर किसी गैस को ऊष्मा दी जाती है तो संपूर्ण ऊष्मा उसके ताप बढ़ाने में व्यय होती है। विकृति का विलोम शब्द बताओ, प्रकृति। अगला है मनुष्य के शरीर में कितने गुणसूत्र होते हैं? तो छियालीस गुणसूत्र होते हैं। अगला है बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? कोसी नदी को। और उड़ीसा का एक क्वेश्चन आता है, उड़ीसा का शोक किसे कहते हैं? तो ये कहते हैं महानदी को। और, और महानदी पर कौन सा बांध बना हुआ है? हीराकुंड बांध बना हुआ है। अगला है पाल वंश का संस्थापक कौन था? तो ये हो जाएगा गोपाल। कौन था? गोपाल। नेक्स्ट है यशोदा का संधि विच्छेद बताओ। तो यशोदा का संधि विच्छेद होता है यशाधन दा।
कांडला बंदरगाह कहाँ पर है? तो ये हो जाएगा गुजरात में। बिहार के पहले राज्यपाल का नाम बताओ, तो ये हो जाएंगे जयराम दास दौलत राम। नीलकमल में कौन सा समास है? नीलकमल में समास हो जाएगा कर्मधारय समास। अगला है सपूत में कौन सा उपसर्ग है? तो इसमें हो जाएगा सा उपसर्ग हो जाएगा। अगला है चंपारण सत्याग्रह आंदोलन कब हुआ था? सन 1917 में हुआ था। अगला समास कितने प्रकार के होते हैं? समास छह प्रकार के होते हैं, जो कि आपके हैं तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास, द्वंद्व समास, बहुव्रीहि समास और अव्ययीभाव समास। अगला गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ पर हुआ था? लुम्बिनी में हुआ था। और उनके बचपन का नाम देखिए सिद्धार्थ था। इनकी मृत्यु कुशीनगर में हुई। और ये जो वंश से संबंधित है इक्ष्वाकु वंशीय क्षत्रिय शाक्य कुल में हुआ था इनका जन्म। इन्होंने पहला उपदेश सारनाथ में दिया था। अगला मनुष्य के शरीर का जो रक्तदाब होता है वो कितना होता है? तो वो होता है 120/80। ये होता है हाई के लिए और नीचे वाला था होता है लो के लिए। भारत का सबसे बड़ा पशु मेला कहाँ पर लगता है? तो सोनपुर मेला है जो कि बिहार के सोनपुर में लगता है। और आज का लास्ट है बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र बताओ, तो N A H C O three. तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद।